प्राब्लम है जब हमें बताना होता है कि 11 बचकर 10 पनेट हुए है तब हम इंग्लिश में काफी कन्फ्यूज हो जाते हैं और हिंदी में बताना ही प्रिफर करते हैं इस वीडियो को लास तक देखें और इंग्लिश में सीखें टाइम बताना सिर्फ 2 मिनट में अकसर लोग एम और पिएम में भी कन्फ्यूज हो जाते हैं तो चली पहले जानते हैं कि एम और पिएम की क्या फुल फॉर्म है और एम और पिएम को कहां पर यूज करते हैं एम मींस एंटी मरीडियन जो रात के बारा बज़े से दुपहर के बारा बज़े तक होता है वैसे टाइम हब दो तरह से बता सकते हैं करोकई पड़ियनों जैसे ग्यादा बजकर पतासमिन या स्वारा बजने में दस्यूर्य कम सबसे पहले जानते हैं कि एतने बजकर इतने मिनट को कैसे बोलेंगे ग्यारा बचकर 10 मिनट, it's 10 past 11, ग्यारा बचकर 20 मिनट, it's 20 past 11, ग्यारा बचकर 30 मिनट, यानि की साड़े ग्यारा, it's half past 11, अब जानते हैं कि इतने बजने में इतने मिनट कम है को कैसे बोलेंगे, बारा बजने में 25 मिनट कम है, it's 25 to 12, बारा बजने में 20 मिनट कम है, it's 20 to 12, ब बारा बजने में 10 मिनट कम है, it's 10 to 12, बारा बजने में 10 मिनट कम है, it's 10 to 12, बारा बजने है, it's 12 o'clock, और वैसे, don't worry, आप नमल लाइज में फॉमल में 11 बचका 10 मिनट को, it's 11 10, और 11 बचका 15 मिनट को 11 15, और साड़े ग्यारा बजने को, आप 11 30 बोल सकते हैं, I believe this video is really helpful for you, if you like this, hit the bell icon and also share with your friends and subscribe to English Castle channel for latest updates, thank you so much for watching this video, have a pleasant day.